नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Google पे, फ़ोनपे, Paytm से अपना bank account हटाना चाहते हो या डिलीट करना चाहते हो तो कैसे आप अपने Google पे, फ़ोनपे, Paytm से bank account को हटा सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर भी सिलेक्ट कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो कैसे Google पे, फ़ोनपे, Paytm से अपना bank account हटा सकते हो, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। देखिए, मैं आ चुका हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर और सबसे पहले हम आपको फ़ोनपे से bank account हटाना बताएंगे। तो यहाँ पर मैं अपना फ़ोनपे ओपन कर लेता हूँ और फ़ोनपे से कैसे bank account को हटाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, फ़ोनपे की प्रोफाइल में जाना है, लेफ़्ट कॉर्नर में जहाँ पर अपना फ़ोटो लगाते हैं, और यहाँ पर आपको कार्ड के रूप में आपके bank account नज़र आ जाएंगे, जितने भी bank account आपके फ़ोनपे में लिंक होंगे। तो जो भी bank account आपको हटाना है उस bank account के कार्ड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे देखिए अनलिंक bank account का ऑप्शन मिल रहा है। आप यहाँ से अनलिंक bank account पर क्लिक करेंगे और फिर से आपको अनलिंक पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर bank account remove हो चुका है। तो फ़ोनपे से इस तरह आप bank account हटा सकते हो। अब बात करते हैं Paytm की, तो हम चलते हैं Paytm ऐप में। तो यहाँ पर मैं अपना Paytm ऐप ओपन कर लेता हूँ और ऐसे ही आपको क्या करना है, Paytm से bank account हटाने के लिए आपको Paytm की प्रोफाइल में जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद में आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे आपको UPI and payment setting पर क्लिक कर देना है। UPI and payment setting click करने के बाद में आप आपके सामने नया पेज ओपन होगा। फिर से आपको UPI and link bank account वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर देखिए सारे bank account आपके नज़र आ जाएंगे, जो भी bank account आपके Paytm में लिंक होंगे। और जो भी bank account आपको हटाना है तो <clears throat> bank account के नीचे ही आपको remove account का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप remove account पर क्लिक करके यहाँ से देखिए रिमूव हो चुका है। फिर मैं आपको एक और बता देता हूँ, फिर से मैं remove account पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए बाकी के bank account थे वो रिमूव हो चुके हैं, एक bank account, bank account यहाँ पर हमारा बचा है। और अब बात करते हैं Google पे से कैसे आप जो है bank account को हटा सकते हो। तो अब जाते हैं हम Google पे में।
तो यहाँ पर मैं अपना Google पे ओपन कर लेता हूँ। Google पे ओपन करने के बाद में आपको Google पे की प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको नीचे bank account पर क्लिक करना है, यहाँ पर लिखा हुआ bank account. इसके बाद में आपके Google पे में जितने bank account link होंगे सारे bank account आपको शो हो जाएंगे। आपको उस बैंक के ऊपर क्लिक करना है जिसको आप हटाना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर SBI के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको ऊपर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैसेज आ गया, तो यहाँ पर थ्री डॉट्स पर आपको क्लिक कर देना है।
और इसके बाद में remove account पर क्लिक करना है और यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करते ही आपका बैंक अकाउंट रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा देखिए बैंक अकाउंट रिमूव हो चुका है। यहाँ पर देखिए एक ही बैंक अकाउंट नज़र आएगा, अभी रिफ्रेश हो गया। देखिए यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट हट चुका है।